हलो गैस विल्कम बैक टो चैनल क्या हाले गाई आप लोग के आयोप सा बच्च होगे गाई आप लोग के बहुत सारे कमेंट्स आ रहे थे कि ये करीन दोनों का कंपेरिसेन करने के लिए आपका Realme Buds Wireless 3 और ये है आपका Realme Buds 5 5 क्योंकि मैंने एक कंपेर किया था Realme Buds Wireless 3 का 5 प्रो के साथ Realme Buds 5 प्रो के साथ तो उसमें कमेंट्स है थे कि आप 5 के साथ भी करिए क्या डिफरेंस है वो दिखाने के लिए तो आज करेंसे निन दोनों की बीच में रहेगा वीडियो पर सण है तो लाइक करेगा चैनल पर नह दिस्क्रिप्शन में रहेंगे उससे नहीं चेका मेरी थोड़ी हन्त हो जाएगी बिना देरीगे वीडियो स्टाट करतें गाइस इसमें आपको सिंगल माइक ही मिलता है जो की आपको यहां पे देखने को मिलेगा जैसे कि आप देख सकते हैं यह आपका टाइप C का पोर्ट है और यहीं पे आपका LED इंडिकेटर है यहां पे यह देखिए जो दिखे इसको में अनलॉब करता हूँ यह यह आपका LED इंडि आपको यहां एक माइक मिलेगा आपको और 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 आपको यहां एक माइक मिलेगा नेट प्रोटेक्शन भी आपको मिलेगा आपको कुछ इस तरीके से दिखाई दे रहा होगा, थोड़ा कुछ कटिंग करके दिया गया है, नीचे आपका charging points है, तो दोनों के build quality में कोई भी शिकायत वाली बात तो है ने, अच्छा ही है, build quality दोनों का, कोई भी आपको problem नहीं आने वाली का इस ठीक, और यहाँ पे आपक कुछ दिन बात इस वीडियो में आप आगे देखेंगे मेरा सार उखड़ के फेगाने वाला है, नहीं गिरेगा, एर फिट अच्छा ही है, अच्छा फिट होता है, नहीं गिरेगा जेमें आपको यूस करेंगे, कोई आपको problem नहीं आने वाला है, तो गैसे भी जिन में को वो पसंद आता, इसका भी अच्छा ऐसा नहीं कि एक्टम अलचा नहीं है, अच्छा फिटिंग है, नहीं गिरने आला चिंग में यूस का, ठीक रहे, चले फिटेस करते है, अन्ने गई गिरने वाला है, कोई भी प्रॉब्लम आपको नहीं आने वाला है, कितना भी आप अच्छा अच्छा नहीं आपको दोनर परिशानी आने वाली नहीं है, और जो दिखा रहा हूँ, वो ANC आफ के साथ है, अब जो यहां पर ANC चालू करने का जो मैं आपको दिखा रहा हूँ, यह में सिर्फ वाइरलेस ट्रीका कर पायों, क्यूंकि उसमें आपको कोई भी इने डिटेक्शन नहीं मिलता है, मतम नेक बेंड मैं आपको, तभी मैं ANC चालू करके टेस्ट कर पाया, वरना पैठे रहना पड़ता है, तो रियल्मी बड्सर 5 का चो है, वो कंपनी क्लेम दिखा रहा हूँ, और जो रियल्मी ने क्लेम किया, वो 50% वॉल्यम पे क और गईज, यह रहा है, इसका चारजिंग टाइम किता लगता है, एज जो रियल्मी तुरण वाइरलास 3 जो है, तुरण चारज हैगा 50 मिनिट में, और फिर आपका चले का लंबा, दोनों में यह फर्स चारजिंग और दोनों के इन्पूर्ट चारजिंग 5 वाट्स ही है, अब इस अब लोग इसका आप सपोर्ट देख लिएजिए, सब कुछ मैंने लिग दिया है, यहाँ पर वीडियो पास करके ज़रूर देख लिए लिए, और इसमें सबसे अच्छी बात, डूल डिवाइस कनेक्शन भी आपको मिनतर देख सकते हैं, आपको, यहाँ पर कितने सब कुछ दिखा रहा है, इसमें देखें, डूल डिवाइस कनेक्शन आपको मिल जाता है, लेकिन इसमें एक प्रॉबलम है, जो कि Realme Buds Air 3S जैसा मुझे मुझे निला है, वो मैं आपको दिखा दे रहा हूँ, जैसे कि यह song है, अभी मैं इसको चालू कर रहा हूँ, अब य अभी आया है, अभी आया है, अब मैं उसको स्टार्ट कर रहा हूँ, किना ताइम लगता है, जैसे काम नहीं करता है, यह बंद हो गया, इसमें चालू करें तो यह बंद हो गया, आपको मैनूली शिप्ट करना पड़ेगा, आटमेटिक शिफ्ट नहीं होगा, और यह चीछ थाब कि उससे भी कनेक्ट हो जाएगा, लैप टॉप से भी, अभी स्ट डिवाइसे देख लीचे काफी फास्ट काम करता है, राइट में और लेफ में ट्रिपल टैप करके रखावा, जैसे कि आपको दीख रहा है, त्री टाइमस टैप करूँगा, लेकिन आपको यह बंद लगाना पड़ेगा, तभी कुछ ऐसा होता है, मुझे ऐसा फील हो रहा है, कि यह एएर्स पे लगाने के बाद ही काम करता है, ऐसे काम नहीं करता है, जैसे कि मैं दिखा रहा हूँ, टैप करके देखते हैं होता है, यह इनियर डिटेक्शन का कुछ सेंसर हैगा इस पक्का इसमें, क्योंकि जैसी मैं एर्स पे देखे लगा लिया हूँ, यह देखे, तीन बर टैप का साउंड हो गया, और यह आके इसमें कनेक्ट हो गया, यह देखे, फिर से को इसमें लाता हूँ, ऐसा भी एर्स से निकालता हूँ, कि एर्स से निकाल क्या पन करता है, यह देखे तीन बार क्लिक का साउंड होग यह देखिए, बदलेब आपको यह पर लगाने के बाद ही यह काम करेगा, डॉल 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 स्विचिंग भी आपका बढ़िया तरीकी से हाम करते हैं, और याद रखेगा जल्दी से टैप करना है, तीन क्लिक साउंड है तो इसमें शिफ्ट हो जाएगा, तो यह था इसका डॉल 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 स्विचिंग, सब दोनों के कालिंग का बारे में बात करके देखिए, कालिंग दोनों का ही मैं बोलू अच्छा है, पर थोड़ा एडवांटेज आपको रियल में बटजर 5 में में लेगा क्योंकि डुपर माइक को साइट अपर अच्छा रहेगा लेकिन थोड़ा एडवांटे ट्रिपल माइक के कारण रियल्मी बटजर 5 का अच्छा ही है इसको भी आप वायल राइडिंग कर सकते हैं लेकिन थोड़ा जैसे मैं बटजर 5 में एक अपडेट आचुका है लेकिन रियल्मी ने वायरलेस त्री में कुछ जादे ही फिक्स किया है और यह दोनों में से वी एफेम को ही प्रोड़क्त मेरेको पूछेगा तो यार मैं तो एक तब वायरलेस 3 ही बोलुगा कि वही एकदम वी एफेम प्रोड़क्त है साउंड के मामले में भी यहां पे मैं आपको वायरलेस 3 को ही एडवांटेज दूँगा कि वायरलेस 3 में आप इस वीडियो के बाद लेने का मन बना रहे है तो आपको में एक चीज बोलना चाहूंगा डाइनमिक बेस को आप आफ मत करें उसको चालू ही रहने दिजे रेल्मी बट्स वायरलेस 3 में नेक बैंट के बात कर रहो अफ मत तर लिये क्योंकि उसमें डि सेग्मेंट है, दोनों में कोई दिक्कत परिशानी वली बात नहीं है, दोनों ही अपने जगा सही है, अब इडिपेंट करता है आपकी ब्राइटी का है, अगर आपका बजट क्या, अगर आप कम बजट के अंदर कुछ बोलोगी कि मेरे को एक अच्छा चीज चाहिए, तो बह उसमें iOS सपोर्ट है, iOS में भी कनेक्ट होता है, Realme Buds Air 5 भी कनेक्ट होता है, Realme Buds Air 5 का बात करते है, देखिए, वो एक और आल पैकेज है, जिसमें आपको calling अच्छी मिल जाती है, ANC अच्छी मिल जाती है, साउंड अच्छा मिल जाता है, और थोड़ा दिकत कहां पर आता है तो दोनों ही अच्छे है, अपने अपने प्राइस पॉइंट पे, वैल्यू फॉर में आपका जाता है, वैल्यू फॉर में आपकेज बोलोगे, जिसमें सब कुछ आपको बैलेंस्ट मिलें, सब कुछ मिलें, इकोली आईफोन में भी चल जाता है, आपको एंड्रोइड, PC, PC, और ये भी PC में connect होता है, सब कुछ होता है, कोई problem नहीं आता है, तो दोनों में से आप कोई भी लीजिए, आपके उपर है, मैं यह नहीं आपकी priority के उपड़ेटी पे पैट्स करता है, कि आपको neckband J के TWSG, मैंने सब कुछ दिखा दिया, आप अपने जाप से देख से पत और सब्सक्राब तो सब्सक्राब करिएगा, और अपने बार इस चैनल पे आये हैं तो, और इस प्रड़क की लिक्स दिस्क्रिप्शन में रहें को से लीजिए, मेरी थोड़ी हल बजाएगी, और यूपे है सुपर थैंक्स तो आइस वीजिए, आपके आपके है इस चैनल प्रड़क की लिए जूँन में बजाएगी, में तो आइस, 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 आइस.